गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स मैं Mrs N Singh. पिछले वीडियो में आपने हड़प्पा सभ्यता से संबंधित पुरा स्थलों से उत्खनन में प्राप्त मुहरों, मृदभांड, आभूषण, मनके आदि के बारे में पढ़ा। अब मैं आपको हड़प्पा लिपि के बारे में बताने जा रही हूँ। हड़प्पा लिपि हड़प्पा लिपि का ज्ञान मुख्यतः मुहरों पर मिलता है। इसके अलावा मृदभांडों, कुल्हाड़ियों और ताम्र गुटिकाओं पर भी लिपियों का प्रमाण मिलता है। 1923 ईस्वी तक यह लिपि पूर्णतया प्रकाश में आ गई थी। इसमें 600 से अधिक अक्षर हैं, जिनमें से केवल 60 अक्षर हैं और शेष उन्हीं के परिवर्तित रूप हैं। चित्र के रूप में लिखा प्रत्येक अक्षर किसी ध्वनि, भाव या वस्तु का सूचक है। संदैव लिपि दाईं से बाईं ओर लिखी जाती थी। लिपि के रूप में प्रयुक्त जीवों के चित्रों में सबसे अधिक मछली के चित्र का प्रयोग किया गया है। यह लिपि पुरातत्वविदों द्वारा अभी तक पढ़ी नहीं जा सकी है। अब हम हड़प्पा सभ्यता के लोगों के जीवन निर्वाह के तरीके के बारे में पढ़ेंगे। हड़प्पा सभ्यता के निवासी शाकाहारी और मांसाहारी दोनों थे। हड़प्पा से प्राप्त अनाज के दानों में गेहूं, जौ, दाल, चना तथा तिल शामिल है। पुरातत्वविदों को बाजरे के दाने गुजरात के स्थानों से प्राप्त हुए थे। चावल के दाने अपेक्षाकृत कम पाए गए हैं। लोथल और रंगपुर से बाजरा तथा रंगपुर से केवल चावल के प्रमाण मिले हैं। हड़प्पा स्थलों से मिली जानवरों की हड्डियों से मवेशियों, भेड़, बकरी, भैंस, सुअर की हड्डियां आदि शामिल हैं। जीव पुरातत्वविदों द्वारा किए गए अध्ययनों से संकेत मिलता है कि ये जानवर इनके पालतू जानवर थे। अब हम नेक्स्ट वीडियो में आपको हड़प्पा सभ्यता की कृषि और शिल्प और अन्य देशों से व्यापार के बारे में आपको बताएंगे। Thanks for watching.